हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 310 आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल पॉन से अपने यूट्यूब की वीडियो में थमनिल को कैसे अड़ कर सकते हैं कैसे लगा सकते हैं तो यह नहीं पता कि आपके चैनल को वेरिफाई कैसे करना है तो उसके लिए मैंने वीडियो औरेड़ी बना रखी है उसका लिंक मैं आपको आई बटन में भी दे दूँगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी टाल दूँगा आप वहां से जाके इसली उसे सीख सकते हैं त तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के उपर इसमें आपको अपने मोबाइल फोन में वाई टी स्टूडियो एक अप्लिकेशन है इसको उन्स्टोल कर लेना है और इसमें अपने यूट्यूब जो चैनल है उ चाहते हिसको ऊपन करेंगे हम इसमें आप देख सकते हैं यहां पे हमारी जो भी वीडियो ऑसके हैं यहां पे आपको यहां पर मेरी कुछ वीडियो दिखाई दे रही हैं आपको आपको भी ऐसी अपने चैनल की सारी वीडियो यहां पर दिखाई देने लग जाएंगी तो आपको जिस वीडियो में थमनिल लगाना है तो उस वीडियो के उपर आपको क्लिक करना है जैसे मैं इसमें पहली वाली वीडियो पर क्लिक कर करना है उसके बाद हमें यह जो पैंसिल का बटन यह आपके दिखाई दे रहा है एड़िट का इस पर एक बार और क्लिक करना है उसके बाद आप देख सकते हैं हमारे सामने यह कुछ थमनिल इसने ऑटोमेटिक बना दिए हम इन में से भी चाहें तो लगा सकते हैं यहां पे यहां कोई कस्टम थमनिल भी ले सकते हैं यह वाला ओप्शन आपका तभी हाइलाइट होगा जब आपका चैनल जो है आपके मोब से वेरिफाई कर रखा है तो आपको कस्टम थमनिल एड करने के लिए इस पे क्लिक करना है उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं अगर आपको थमनिल बनाना नहीं आता तो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों में दे दू है तो इसमें आपको कस्टम थमनिल पर क्लिक करना है और अपनी कोई भी जो आपको लगाना है वह यहां पर फोटो स्लेक्ट कर लेनी है जैसे मैंने यह स्लेक्ट कर ली है उसके बाद यहां पर स्लेक्ट पर क्लिक करना है और आप देख सकते हैं यह दो मिनट के अंदर आप पर एड्ड हो गया है उसके बाद यहां पर इसे जैसे ही सेव करेंगे तो आप देख सकते हैं यह आपकी वीडियो में लग चुका है डेक वाला उप्शन पर जाएंगे यह देख सकते हैं में यह हमारा थामनील लग चुका है यह एक-दो मिनट लिता है रिफ्रेश होने में तो इस तरीके से आप अपने यूट्यूब की वीडियो में तमनील को एड़ कर सकते हैं अपने मोबाइल फॉन से तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक जरूर करें और ज़्याद से ज़्यादा शेयर करें थैंक यू